Hello everyone, welcome to thestudent channel. इस वीडियो में जो हम देखेंगे कि ALP के जो एक महीने का ड्यूटी होता है उसमें कितना घंटे उसको काम करना पड़ता है, कितना उनको रेस्ट मिलता है और Leave का शेड्यूल कैसे रहता है और आउट स्टेशन पे मतलब जो हेडक्वार्टर है उससे बाहर जो है कितने घंटे का उनको रेस्ट मिलता है। फिर उसके बाद से जो है फेस्टिवल में छुट्टी का मतलब क्या शेड्यूल रहता है, कैसे कैसे छुट्टी मिलता है, ये हम जो है इन सब क्वेश्चन के बारे में इसमें देखेंगे। क्योंकि पिछले कई वीडियो में ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो आ रहे थे जो भी एस्पिरेंट थे ALP के लिए, ठीक, तो और जो लोग का ज्वाइनिंग हो चुका है अभी ट्रेनिंग नहीं स्टार्ट हुआ है, तो वो लोग ऐसे क्वेश्चन जो पूछ रहे थे, तो इन सभी क्वेश्चनों का जो है जवाब इसमें देखेंगे। सबसे पहले देखिए वर्किंग आवर कितने का होता है, ठीक है। मैं अपना मंथली का बता रहा हूँ। देखिए हर एक लॉबी में अलग अलग जो है ALP का शेड्यूल हो सकता है। कहीं गाड़ियाँ ज़्यादा चलती हैं, कहीं जो है मालगाड़ी का शेड्यूल नहीं है, कहीं से किसी लॉबी से मालगाड़ी नहीं ज़्यादा चलती है, किसी लॉबी से जो है पैसेंजर गाड़ियाँ ज़्यादा चलती हैं। तो हर जगह जो है ALP का शेड्यूल अलग अलग हो सकता है। तो एक नॉर्मल मैं अपना बता दे रहा हूँ कि मैं एक महीने में मतलब मेरा कैसा शेड्यूल रहता है। देखिए जो एक महीने का जो टोटल शेड्यूल है, एक चौदह चौदह दिन का जो है, चौदह दिन का जो है दो अलग अलग जो है फोर्ट नाइट होता है। मतलब एक शेड्यूल में चौदह दिन में काम करना होता है, फिर अगले जो है चौदह दिन का एक फोर्ट नाइट डिसाइड किया जाता है, ठीक। सभी ALP का जो एक चार्ट होता है, ठीक है, एक सी एम एस I D होती है, वहाँ पे सभी लोगों का जो है सीरियल नंबर से जो है अरेंजमेंट होता है कि जितने लोग ALP हैं उसमें लिस्ट में नाम उनका आ जाता है। ड्यूटी कैसे लगती है, जो पहले नंबर पे होता है उनको कॉल के लिए बुलाया जाता है, फिर उसके बाद से दूसरी जो गाड़ी आती है दूसरे नंबर के, तीसरे नंबर के, ऐसे जो है चौथे नंबर का, ऐसे जो है ऊपर से लोग जाते चलते जाते हैं। और जो लोग साइन ऑफ करते हैं मतलब ड्यूटी ऑफ करते हैं, उनका जो है नाम जो है नीचे से ऐड होता जाता है, लिस्ट ऐसे बढ़ती रहती है, ठीक। तो ऊपर जिनका जो नम, सबसे पहले नंबर पे होगा उनका कॉल आएगा, दो घंटे पहले कॉल आ जाएगा, वो जाएंगे साइन ऑन करेंगे और जो जहाँ भी उनको जाना है वो हो सकता है आठ घंटे में पहुँच जाएँ, दस घंटे में, बारह घंटे में, ठीक है। इससे ज़्यादा समय नहीं लेता है कोई, मतलब इससे ज़्यादा ड्यूटी नहीं कराया जाता है। तो आठ घंटे, दस घंटे या मैक्सिमम अधिक से अधिक बारह घंटे से ज़्यादा नहीं कराया जाता है। वो बारह घंटे बाद जो है गाड़ी वहीं पे छोड़ दी जाती है, वहाँ से आप वो दूसरी गाड़ी में बैठ के जाते हैं, ठीक। तो ये शेड्यूल रहता है। फिर जब वो बारह घंटे बाद या दस घंटे बाद जो फाइनल डेस्टिनेशन जहाँ उनको जाना होता है वहाँ अगर वो पहुँच गए तो वहाँ पे उनको जो है मिनिमम जो है आठ घंटे का रेस्ट कम से कम उनको मिलता है, ठीक। तो करीब अगर मान लीजिए छः घंटे से कम उन्होंने काम करके आया तो हो सकता है उनको छः घंटे का भी रेस्ट मिल जाए वहाँ पे, छः घंटे बाद भी उनको ड्यूटी के लिए बुलाया जा सकता है। लेकिन जनरली जो है छः घंटे से ज़्यादा हो जाता है तो आठ घंटे या दस घंटे अगर हो जाता है तो उनको आठ घंटे तक का जो है रेस्ट उनको आउट स्टेशन पर मिलता है। मतलब अगर मान लीजिए गोरखपुर से आप चलते हैं लखनऊ के लिए जाते हैं तो लखनऊ में आपको रनिंग रूम में करीब करीब अगर आठ घंटे से ऊपर की यात्रा करके आप आए हैं ड्यूटी करके तो आपको आठ घंटे प्लस जो आपको ड्यूटी के लिए रेस्ट मिलेगा वहाँ पे रनिंग रूम में। फिर देखिए जब आप वहाँ पे पहुँचते हैं जहाँ जहाँ पे मान लीजिए लखनऊ अगर आप पहुँच गए तो वहाँ पे हो सकता है कि आपके हेडक्वार्टर के पहले से ही लोग दो और तीन लोग, दो तीन लोग पहले से आके अभी बैठे हों, उनकी ड्यूटी अभी नहीं लगी हो, वो अभी रेस्ट कर रहे हों, तो सबसे पहले उन्हीं का लगेगा जो आपसे पहले आए हुए हैं, वो आपसे पहले जो है कि उनकी ड्यूटी लगेगी, वो पहले गाड़ी लेकर के जाएंगे।
देखिए मिनिमम आठ घंटे का रेस्ट होता है, हो सकता है वो दस घंटे हो जाए, बारह घंटे हो जाए और सोलह घंटे जैसे पहुंच जाता है तो आपको आपके माइलेज में जो है सेवेंटी किलोमीटर एक्स्ट्रा आपको मिलता है। मतलब सोलह घंटे अगर आपने आउट स्टेशन पे रेस्ट किया तो आपके माइलेज में सत्तर किलोमीटर आपको एक्स्ट्रा माइलेज मिलेगा वहाँ पे। फिर उसके बाद से जब वहाँ से ड्यूटी आपका ऑफ हो जाए, फिर वहाँ से आपको गाड़ी जब लगती है तो आप हेडक्वार्टर में आप भी जो जो आठ घंटे या दस घंटे जब भी जो हो वो आप जो है अपने हेडक्वार्टर पे पहुँच जाते हैं गाड़ी लेकर के। हो सकता है आपको वहाँ से भी किसी अन्य हेडक्वार्टर पे, मतलब अन्य जगह पे भी भेजा जा सकता है, आपके होम हेडक्वार्टर पे ना भेज करके कहीं अन्य जो है हेडक्वार्टर पे भी भेजा जा सकता है, लेकिन ऐसा जनरली बहुत कम होता है। आपको वहाँ पहुँचने के बाद जनरली आपको अपने ही हेडक्वार्टर पे भेजा जाता है। जब आप वहाँ पे पहुँच जाएंगे तब आप अपने जब हेडक्वार्टर पे साइन ऑफ करेंगे, जो भी ड्यूटी आपका साइन ऑफ हो जाएगा, तो वहाँ पे आपको मिनिमम जो है सोलह घंटे का रेस्ट मिलता है। ठीक, आपको सोलह घंटे से पहले जो है आपको हेडक्वार्टर पे कोई ड्यूटी के लिए नहीं बुलाया जाएगा और आपका नाम जो है लिस्ट में सबसे नीचे चला जाएगा। ठीक, अब सोलह घंटे बाद जो हो सकता है कि सोलह घंटे भी हो सकते हैं, बीस घंटे, तीस घंटे हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे अगर आपके लॉबी में अगर सहायक की संख्या बहुत ज़्यादा है, मतलब ALP बहुत ज़्यादा है, तो हो सकता है आपको दो दो दिन तक जो है कॉल ना आए, दो दो दिन जो है आपको ड्यूटी ना कहीं ना बुलाया जाए, तीन दिन भी हो जाता है। कभी कभी हम लोग जो है चार चार दिन हो जाते हैं कि ड्यूटी के लिए कॉल नहीं आता है। मतलब ये समझिए कि दो दिन या तीन दिन का जनरली गैप मिल जाता है। अभी जो है जो है कि कभी कभी जो है गाड़ियाँ ज़्यादा नहीं चलती हैं, मालगाड़ियाँ, तो दो दो दिन तीन तीन दिन का रेस्ट जो है जनरली मिल जाता है। फिर देखिए चौदह दिन के एक शेड्यूल में, मतलब एक रोस्टर जैसे कहा जाए फोर्टनाइट में, आपको कम से कम जो है दो से या तीन गाड़ियाँ लग सकती हैं। मतलब सहायक के लिए अगर आपके लॉबी में सहायक ज़्यादा हैं तो दो से तीन गाड़ियाँ ज़्यादा नहीं लगती हैं और आपको कम से कम चौदह दिन में दो और तीन गाड़ियाँ मान लीजिए लगती हैं, तो एक दिन जाने में और एक दिन आने में लेकर के दो दिन हो गए एक ड्यूटी में, मतलब तीन ड्यूटी अगर आप टोटल करते हैं तो छः से सात दिन आपका जो है ड्यूटी जाता है और सात दिन कम से कम रेस्ट होता है। ठीक है, तो ये एक एक ड्यूटी के बीच में जो है आपको दो दिन तीन दिन का गैप मिलेगा, तो आपको कम से कम छः सात दिन का रेस्ट हो जाएगा चौदह दिन में। सात दिन नहीं मान के चलिए, कम से कम पाँच दिन तो रेस्ट आपका हो जाएगा अगर वहाँ पे सहायकों की संख्या ज़्यादा है तो। ठीक, तो ये हो गया वर्किंग आवर के बारे में। ऐसे ही मतलब चौदह दिन में आपको दो से तीन ड्यूटी लगेगी, फिर फिर अगले चौदह दिन में आपको दो से तीन ड्यूटी लगेगी, तो आपका हो जाएगा करीब पूरे महीने में छः ड्यूटी जो है आपका हो जाता है, इससे ज़्यादा आपको ड्यूटी नहीं करना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेस्ट कितना मिलता है। तो रेस्ट के बारे में मैंने बता दिया कि अगर आप आउट स्टेशन पे जाते हैं, मतलब हेडक्वार्टर छोड़ के जाते हैं, तो मिनिमम आपको आठ घंटे का रेस्ट मिलता है। अगर आप हेडक्वार्टर पे आपको आते हैं तो मिनिमम आपको सोलह घंटे का रेस्ट आपको दिया जाता है। लेकिन सहायक पीरियड में अगर आप हैं तो आपको एक दिन दो दिन का कम से कम रेस्ट मिल जाता है, लेकिन सोलह घंटे से पहले आपको ड्यूटी नहीं लगाया जाएगा, ये इतना आप जान लीजिए, कम से कम आपको सोलह घंटे रेस्ट मिलेगा ही मिलेगा। तीसरा पॉइंट है Leave का। देखिए अब देखिए होता क्या है कि सोलह घंटे तो हर एक ड्यूटी के बाद रेस्ट मिलता ही मिलता है, लेकिन हर एक छः दिन के शेड्यूल के बाद, मतलब छः दिन की ड्यूटी के बाद आपको थर्टी आवर्स का रेस्ट जो है आपको मिल जाता है। मतलब अब अगर आप थर्टी घंटे का मतलब तीस घंटे का रेस्ट लेना चाहते हैं तो तीस घंटे का भी रेस्ट आपको मिल जाएगा आराम से। तो हर छः दिन के बाद आपको तीस घंटे का भी रेस्ट मिलता है। Leave का क्या है कि मतलब आपको एक दिन या दो दिन पहले ही आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा तो आपको छुट्टी मिलेगी। अगर आप सी एल लेना चाहते हैं, कैजुअल Leave लेना चाहते हैं तो, या फिर एल ए पी भी लेना चाहते हैं तो वो भी आपको जो है एक दिन या दो दिन पहले जो आपको बताना पड़ेगा, एप्लीकेशन लिख के देना पड़ेगा अपने लॉबी में। फिर उसके बाद से आउट स्टेशन रेस्ट के बारे में मैंने बता दिया, वो कम से कम आपको आठ घंटे का रेस्ट जो है मिलता है, छः घंटे का भी मिलता है। लेकिन अगर अपने ड्यूटी आवर जो है छः घंटे से कम करके गए हैं तो आपको छः घंटे का रेस्ट ही मिलेगा आपको। उससे उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट मिल सकता है, लेकिन छः घंटे के बाद आपको ड्यूटी लगाया जा सकता है। लेकिन अगर आप आठ घंटे की ड्यूटी करके आए हुए हैं तो आपको कम से कम आठ घंटे का रेस्ट दिया जाएगा। स्पेशल Leave फॉर फेस्टिवल, सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि आपको इस जॉब में जो है फेस्टिवल के लिए कोई स्पेशल Leave नहीं है। मतलब अगर कोई भी त्यौहार आता है तो ऐसा नहीं है कि पूरे लॉबी के लो, के लोगों को जो है छुट्टी दे दिया जाए, ऐसा नहीं है। तो इसके लिए आपको पहले से ही जो है कि एप्लीकेशन देना पड़ेगा। तो अगर वो एप्लीकेशन अप्रूव हो जाता है तो आपको उस दिन जो है कि छुट्टी मिल जाएगा। तो Leave मतलब फेस्टिवल के लिए जो है स्पेशल कोई Leave नहीं रहता है। अगर आप उस दिन जो है मतलब नेशनल हॉलीडे एक है रहता है, मान लीजिए अगर गांधी जयंती है, छब्बीस जनवरी है या पच्चीस दिसंबर है, जो भी मतलब नेशनल हॉलीडे है, उस दिन अगर आप ड्यूटी करते हैं तो आपको नेशनल हॉलीडे अलाउंस मिलता है, ठीक है। तो उसके लिए अलग से जो है पैसा आपको दिया जाता है उस दिन का। तो ये हो गया special leave, out station rest के बारे में, Leave के बारे में, रेस्ट और वर्किंग आवर के बारे में मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में बता दिया। एक और डाउट है लोगों का Overtime को लेकर के, ठीक है। तो Overtime का इसमें देखिए कैसा कॉन्सेप्ट है, मैं बताता हूँ। जैसे देखिए चौदह दिन का जो मैंने बताया था कि चौदह दिन का एक फोर्ट नाइट होता है, इस चौदह दिन में आपसे एक सौ चार आवर से ज़्यादा जो है, एक सौ चार घंटे से ज़्यादा ड्यूटी जब कराई जाएगी तब आपका जो है वो Overtime में जाएगा, ठीक। तो देखिए मैं मैंने बताया कि दो से तीन ड्यूटी आपका जो है, मान लीजिए अगर तीन ड्यूटी जो है पूरा लगता है एक चौदह दिन में, तो एक ड्यूटी अगर आप करके आते हैं, अगर मान लीजिए बीस घंटे का एक ड्यूटी करके आते हैं, अगर चौबीस घंटे का भी एक ड्यूटी करके आते हैं, ठीक है, मान लीजिए मैक्सिमम पच्चीस घंटे का, तो पच्चीस घंटे का भी अगर आप एक ड्यूटी करके आएंगे तो भी तो सेवेंटी फाइव आवर्स ही आपके हुए। तो सहायक के समय में मतलब जो है Overtime बनने का बहुत कम कॉन्सेप्ट होता है। अगर आप L P G loco pilot goods बन जाते हैं या फिर मेल बनते हैं, ठीक है, तो उस समय थोड़ा सा होता है कि Overtime आपका बन जाए, लेकिन एल पी जी के टाइम में ज़्यादा चांस रहता है आपका Overtime बनने का। लेकिन जब Overtime का टाइम आता है, मतलब होता है कि अगर वो आपका Overtime बनने वाला है तो जिनका कम आवर रहता है ड्यूटी आवर, उनसे ज़्यादा जो है गाड़ियाँ चला चलवाई जाती हैं। तो बहुत कम केसेस बनता है कि वो एक सौ चार घंटे से ज़्यादा आपसे जो है कि चौदह दिन में आ, काम लिया जाए। तो ये Overtime का कॉन्सेप्ट है। ऐसा नहीं है कि आपसे बारह घंटे का दस घंटे से अधिक मतलब ड्यूटी एक ही ड्यूटी में अगर कराया जाता है तो वो जितना भी घंटा एक्स्ट्रा होता है वो आपका Overtime जाएगा, ऐसा नहीं है। टोटल चौदह दिन का जो है आवर टोटल आवर जोड़ा जाएगा, वो एक सौ चार से अगर ज़्यादा होता है, जितना घंटा ज़्यादा होगा वो आपका Overtime में जाएगा। लेकिन जनरली जो है सहायक के टाइम में एक सौ चार घंटे तक पहुंच ही नहीं पाता, मतलब मैक्सिमम सत्तर पचहत्तर या अस्सी घंटे तक सही जाता है, इससे ज़्यादा नहीं जाता, क्योंकि सहायकों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है।
तो उनका जो है ड्यूटी बहुत लेट लेट से आता है। तो ये हो गया ओवर टाइम का कॉन्सेप्ट। इसके अलावा कोई भी अगर आपका क्वेरी है तो आप Instagram पे मुझको मैसेज कर सकते हैं। आईडी है आपका the at the rate the student dot study, आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिख भी रहा होगा। At the rate the student dot study पे अगर आप मैसेज करेंगे तो मैं पर्सनली रिप्लाई देता हूँ। डेली मैं करीब करीब 300 से 400 मैसेजेज का रिप्लाई देता हूँ। तो जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर करिए। Thank you दोस्तों, ऑल द बेस्ट.